प्यारे बच्चों, कोविड 19 के कारण इस समय आपका विद्यालय आना स्थगित है। ऐसे में आपकी पढ़ाई निरंतर जारी रहे, इसीलिए हम लेकर आए हैं डिजी साथ कार्यक्रम। इसके माध्यम से आप प्रत्येक दिन सोमवार से शुक्रवार तक पूर्वाह्न 10 से 12 तथा अपराह्न 1 से 2 बजे तक अपनी अपनी कक्षाओं के अनुरूप कार्यक्रम देख सकेंगे। अब पढ़ाई नहीं रुकेगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड। जोहार, जेसीईआरटी की डिजिटल शाला में आपका स्वागत है। आज के सत्र में हम कक्षा दो के हिंदी विषय के पाठ रसोई में भगदड़ कविता के बारे में जानेंगे।
नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? मज़े में हैं? बच्चों, आपके लिए मैं कुछ लाया हूँ। देखिए मैं किस चीज़ का चित्र लाया हूँ। मैं बारी बारी से उसे दिखा रहा हूँ, ज़रा ध्यान दे के देखिएगा। यह है ढकना, देख दिखाई दे रहा है ना? अरे वाह! अच्छा, ज़रा इसे पहचानिए तो ये क्या है? अच्छा, इसमें पानी भरते हैं। अरे वाह! यह है मटका, इसे घड़ा भी आप लोग बोलते हैं। और ये आ, रोटी बनाते हैं। इसकी सहायता से आपके घर में रोटियां बनाई जाती हैं। ठीक पकड़ा आपने। यह है बेलन, ये ढक्कन। अरे वाह! अच्छा, इसे बताइए तो, सोचिए जरा, कहीं कहीं होगा, कहीं कहीं नहीं भी होगा। हाँ हाँ, आपने बताया ना। हाँ, ये है चिमटा और ये छलनी, कहीं कहीं से चलनी भी बोलते हैं। दिख रहा है ना? इससे पिसी हुई चीज़ों को चालने का काम करते हैं आप लोग। बहुत बढ़िया पहचाना आपने। ये सब चीज़ें कहाँ हैं मिलती आपके घरों में? एक खास घर होता है जो जहाँ ये चीज़ें आपको सारी चीज़ें रखी जाती हैं, काम में ली जाती हैं। वो कौन सा घर होता है? स्कूल में भी वो घर है। स्कूल में पाकशाला कहते हैं। और घर में, जिस घर में ये साम, सामग्रियाँ मिलती हैं उस घर को रसोई घर भी कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी झिलमिल पाठ की एक कविता पढ़ेंगे जिसका नाम है रसोई में भगदड़। ठीक है? देखो बच्चों, यह है पाठ रसोई में भगदड़। एक कविता है। एक बार मैं कविता को गाता हूँ, उसके बाद आप लोग दूसरी बार गाइए। पहले आप लोग ध्यान से सुने। दबे पांव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई, पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज लगाई, मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भर भर। सुना आपने? फिर से एक बार हम लोग साथ गाते हैं, ठीक है? दबे पांव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई, पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज लगाई, मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भर भर। देखिए बच्चों, इस चित्र में आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है। ये आपके पाठ्य पुस्तक की कविता का चित्र है। जरा इसको गौर से देखिए और पहचानने की कोशिश कीजिए, इसमें कौन-कौन से जानवर दिखाई दे रहे हैं। जरा ध्यान दीजिए। अरे हाँ, इसमें कुत्ता दिख रहा है, बिल्ली दिख रही है, बिल्ली, और मुन्नी भी है ना? हाँ, मुन्नी भी है। इसके साथ-साथ आपको इस चित्र में और क्या-क्या दिख रहा है? रसोई घर में जो बर्तन पाए जाते हैं, जो बर्तन रखे हुए हैं, वो भी दिख रहा होगा। अच्छा, ज़रा ध्यान देखिए तो एक और ख़ास चीज़ है। जिस बर्तन में दूध को गर्म किया जाता है वो भी कहीं रखा हुआ है, और एक जगह तो दूध गिरी हुई है।
तो दूध के बर्तन को गर्म करने के लिए चूल्हा है, मिट्टी वाला चूल्हा, और उसमें लकड़ी से आँच दिया जा रहा है। वाह, आपने बहुत बढ़िया बताया। अब मैं आपसे ज़रा बातचीत करता हूँ, आपसे सवाल पूछता हूँ। ज़रा बताइए, रसोई घर में कौन-कौन से जानवर आ जाते हैं? बताइए ज़रा। आप बोलिएगा, मैं उसे लिखूंगा। जैसे बोलिए, यहाँ पाठ में जो कविता पढ़े हम लोग, उस कविता में कौन-कौन से जानवर थे? हाँ, कुत्ता, आपने ठीक कहा, कुत्ता। सबसे पहले बिल्ली, बिल्ली, कुत्ता, बहुत अच्छी बात। अच्छा, और कौन-कौन से जानवर आ जाते हैं, आप बताइए जरा। ठीक कहा आपने, छिपकली भी कभी-कभी आपको दिखाई देती है, छिपकली। अच्छा, मकड़ी भी रहती है ना जाला बना करके, हाँ, इसे भी आपने ठीक पकड़ा, मकड़ी। और अच्छा, आपके किचन में कभी-कभी गिलहरी भी आती है, अच्छी बात है। चलिए, गिलहरी। अरे हाँ, आपने तो ठीक कहा, चूहा। आपने ठीक कहा कि चूहे भी आ जाते हैं रसोई में कभी कभी, चूहा। और कोई जानवर? हाँ, छोटी छोटी चींटियां भी आती हैं। तो चींटी, काली चींटी भी आती है और लाल वाली चींटी भी। तो हम लोग लिखते हैं चींटी। और अच्छा, तिलचट्टा भी है, किसी किसी की रसोई में तिलचट्टा भी है। चलिए, अच्छी बात है। तो ये सब जीव जंतु कभी-कभी रसोई में आ जाते हैं, आपने ठीक कहा। अच्छा, अब बताइए, अपने आसपास कौन से जानवर को देखते हैं? ये तो जानवर जो हैं रसोई में आपको दिखाई दे जाते हैं। अपने आसपास, घर के आसपास और कौन-कौन से जानवर दिखाई देते हैं आपको? चलिए, हाँ, बहुत बढ़िया। तो मैं थोड़ा इसको इधर लिख देता हूँ। आसपास के जानवर हैं, ये तो रसोई के जानवर हो जाएंगे। आसपास के जानवर आपने कहा, ठीक है, गाय, अच्छी बात है, बकरी, और बैल, बहुत बढ़िया, बैल भी आपने कहा, बैल, बैल। अच्छा, बैल के अलावे कहीं कहीं सुअर भी आता है ना, ठीक है, सुअर। और आपके आसपास भैंस, ठीक है। तो ये जानवर हमारे आसपास होते हैं। खरगोश भी कोई कोई पाले हुए हैं, अच्छी बात है, खरगोश। तो ये घर के आपके आसपास के जानवर हो गए। इसको एक बार आप और देख लीजिए। अब एक सवाल मेरा और है, आप चुपके से कब आते हैं? चुपके से, चुपके से ऐसे ऐसे करके कब आते हैं? हाँ, जब कुछ आपको इच्छा करती है, कुछ निकालने का मन करता है रसोई घर से, तो आप चुपके से आते हैं और निकाल के ले जाते हैं। बड़ी अच्छी बात। अच्छा, आप कब चौंकते हैं? अचानक आपको कब चौंकना पड़ता है? अचानक कोई आवाज़ होती है या कोई जानवर अचानक कूद के या कोई बर्तन गिरा दिया, जैसे बिल्ली बर्तन गिरा दी तो आप चौंक गए। बहुत बढ़िया, आपने ठीक कहा। तो चलिए अब बातचीत के बाद हम लोग थोड़ा सा फिर से कविता पे आते हैं और पढ़ने का अभ्यास करते हैं। शुरू करते हैं पढ़ना। दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। फिर से पढ़ते हैं एक बार इन तीन पंक्तियों को। दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। आगे पढ़ते हैं। पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज़ लगाई। फिर से एक बार देखते हैं। पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज़ लगाई। अब आगे पढ़ते हैं। मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़भड़। फिर से एक बार पढ़ते हैं। मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़भड़। अब मैं आपको फिर से देख रहा हूं, जरा इसे बताइए क्या है। बिल्ली, अरे वाह। ये मलाई, ये क्या है? वाह, चाटने, बहुत बढ़िया। ये गरम, बढ़िया। अच्छा, यहाँ देखिए तो ये क्या है? बर्तन, बहुत बढ़िया। और ये क्या है? कुत्ते, क्या है? कुत्ते। और ये भौं भौं, ये क्या है? भौं भौं। यहाँ आवाज, आवाज। ये क-, ये क्या है? हाँ, आपने ठीक कहा, मुन्नी, मुन्नी। ये गड़बड़, ये क्या है? गड़बड़। और ये, ये तो आप जान रहे हैं, रसोई। भगदड़, ये क्या है? भगदड़। यहाँ फिर ये देखिए क्या था? बर्तन। और ये भड़भड़। आपने ठीक पढ़ा। फिर से एक बार पढ़ लेते हैं, थोड़ा तेज पढ़ के देखते हैं। दबे पांव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई, पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज़ लगाई। मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़भड़। बच्चों, ये आपको पंक्तियाँ दिखाई दे रही है, कविता की पंक्तियाँ हैं जिसे आपने अभी पढ़ा है। अब इसे आपको क्रम से सजाना है। क्या करना है? इसे क्रम से सजाना है। जैसे आपकी किताब में कविता दी गई है, कविता की पंक्तियाँ, उसी क्रम में उसको सजा देना है। पहले कौन सी पंक्ति होगी, दूसरी पंक्ति कौन होगी, तीसरी पंक्ति कौन होगी। तो आपको ये दिखाई दे रहा है ना, जरा बताइए कि दबे पाँव से बिल्ली आई पहली पंक्ति है, दूसरी पंक्ति है लगी चाटने दूध मलाई, और तीसरी पंक्ति है गरम लगा तो प्लेट गिराई। तो बताइए सही है ना ये? हैं, सही नहीं है? तो कौन सी पंक्ति सबसे पहली होगी? ये वाली होगी, दबे पाँव से बिल्ली आई। नहीं, ये वाली नहीं होगी। अच्छा, ये वाली नहीं तो सबसे पहले कौन होगी? ये वाली होगी, दबे पाँव से बिल्ली आई, यही है ना? ठीक है, तो जरा इसको हम सबसे करते हैं, दबे पाँव से बिल्ली आई, इसको ऊपर लगा देते हैं। कहाँ लगेगी ये? सबसे ऊपर। और ये इसके बाद ये होगी? नहीं, ये पंक्ति नहीं होगी। ठीक है, आपने कहा कि ये पंक्ति नहीं होगी, लगी चाटने दूध मिलाई, ये वाली होगी, तो ये बीच में हो जाएगी। अब शायद किताब के अनुसार सही हो गई, आपका कहना ही है। दबे पाँव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। हाँ, आपने ठीक पकड़ा, किताब में भी इसी तरह से है। तो अब आप लोग जरा मिल करके, मैं ये तीन पंक्तियाँ दे दे रहा हूँ, कुछ लोग मिल करके इन तीन पंक्तियों को एक साथ लगाएंगे। ये तीन पंक्तियाँ आगे वाली तीन पंक्तियाँ हैं। आप देखिए, आपने पढ़ा है इसे, इसको देख करके ये तीन पंक्तियाँ आप लगाइएगा और एक समूह, दूसरा समूह जो होगा, ये अंतिम जो चार पंक्तियां हैं, मुन्नी झट से दौड़ी आई। अब इसमें से आपको ये मैं चारों पट्टी, कविता की पंक्तियों की पट्टी बनाई है, इन पट्टियों को आपको एक साथ करके मिल करके सबसे पहले बताना होगा कौन सी पंक्ति पहले होगी, कौन सी पंक्ति बाद में होगी, ठीक है। और इसे आप लोग आकर के बोर्ड पे साट सकते हैं, लगा सकते हैं, पहले पंक्ति कौन सी होगी, ठीक है। तो पहले मुझे दिखा दीजिए कि कौन सी पंक्ति होंगी पहले। मुन्नी झट से दौड़ी आई, यहाँ कौन है? ये है, ये वाला है, नहीं है, ये भी नहीं है, ये है, आप लोग बोलिएगा, हाँ ये भी नहीं है। अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, ये नहीं, अच्छा यही वाला है, मुन्नी झट से दौड़ी आई। हाँ तो सबसे पहले कौन होगा? मुन्नी झट से दौड़ी आई। तो मैं यहाँ लगा देता हूँ, आप जैसा कहेंगे वैसा ही मैं कर रहा हूँ। उसके बाद कौन सी पंक्ति होगी आप बताइए? ये वाली, ये वाली नहीं। अरे ये कैसी हो गई गड़बड़। चलिए इसको मैं यहाँ लगा देता हूँ। अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, ठीक है। उसके बाद रसोई में मच गई भगदड़ या सारे बर्तन करते सारे बर्तन करते भड़बड़। अच्छा ये वाले होगी, तो चलिए ये वाली कर देता हूँ। ये वाली होगी, आपने ठीक पकड़ा, ठीक कहा। और उसके बाद ये वाली होगी, ठीक पकड़ा आपने। देखो बच्चों, ये मेरे हाथ में क्या है? कलम। और इस हाथ में क्या है? डस्टर। यदि ये गिर जाती है हमारे हाथ से, ये कलम गिर जाती है, इसकी आवाज़ कैसी है उसे तुम्हें बताना है। जैसे गिरी, आवाज़ आई, टेबल पे गिरी, जैसे ये गिरी ज़मीन पे। उसी तरह से रसोई घर में यदि कोई बर्तन या चम्मच कुछ भी सामान तुम्हारे हाथ से छूट जाता है या गिर जाता है तो उसकी आवाज़ कैसी होती है तुम्हें बताना है। पक्के पे गिरती है तो कुछ अलग आवाज़ बनती है, चम्मच से चम्मच टकराती है तो कुछ अलग आवाज़ आती है। तो उसी तरह से आवाज़ आपको बताना है। जैसे चमचा करता, कोई भी आवाज़ निकलती होगी, चमचा करता, छन छन छन, थाली करती। बताइए क्या होगा आगे? आपको बताना ही है, कविता को बढ़ाना है। थाली करता, चलिए ठन ठन ठन, बढ़िया है। कटोरी करती, झन झन झन। चलिए आप ही की बात, कटोरी करती झन झन झन, छोलनी करती छन छन छन। बढ़िया है, छोलनी करती छन छन छन। अब आते हैं, कुछ सवाल करते हैं। आइए बोर्ड पर सवाल करते हैं। आपको इसमें भरना है, कविता आपको अपनी किताब से देखनी है और बीच में क्या होगा उसे आपको भरना है। दबे बिल्ली आई। देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर खाली जगह है। दबे खाली जगह है से बिल्ली आई। कैसे बिल्ली आई थी आपको तो याद है कविता, क्या होना चाहिए? देखिए अपनी कविता में लौटिए, पाठ पे लौटिए, क्या होना चाहिए? दबे पाँव से। बहुत बढ़िया, तो यहाँ क्या होगा? दबे पाँव से बिल्ली आई। लगी खाली जगह दूध खाली जगह। अब यहाँ क्या होगा बताइए? हाँ, लगी चाटने, क्या होगा? चाटने दूध मलाई। बहुत बढ़िया आपने बताया, ये मलाई, ये खाली जगह भर दिए, यहाँ चाटने, यहाँ पाँव। इसी तरह से आपको आगे की पंक्तियाँ भी जो किताब में दी हुई है उसे भर के बताना है। देखिए बच्चों, अब पढ़िए और एक समान आवाज़ वाले शब्दों को मिलाइए। ये आपको पढ़ना है और इसमें एक समान आवाज़, जिस शब्द का की आवाज़ एक समान हो उस शब्द को उससे मिलाना है। एक तरफ ये कुछ शब्द लिखे हुए हैं, दूसरी ओर ये शब्द लिखे हुए हैं। इसमें एक समान आवाज़ वाले शब्द को आपको मिलाना है। जैसे मैं पढ़ता हूँ एक बार, एक सवाल मैं पढ़ दे रहा हूँ। ये क्या है? गड़बड़। आपको भी पढ़ना है, चलिए पढ़िए। ये क्या है? मुन्नी। बढ़िया। ये मलाई, ये बिल्ली, ये गरम। अब इस तरफ वाले शब्द को पढ़ते हैं। हाँ बोलिए क्या है? नरम। ये क्या है? कलाई, दिल्ली, ये हाँ बढ़िया, हड़बड़। और इसे क्या पढ़ेंगे आप? चुन्नी। अब मैं इस शब्द को पहले लेता हूँ, आप बताइएगा ये क्या है? गड़बड़। अब इधर से ढूंढिए, इसी तरह की आवाज़, जैसे आवाज़ निकल रही है ना, गड़बड़। अब यहाँ देखना है, इसकी आवाज़ ऐसे निकल रही है गड़बड़ जैसी, नरम, नहीं ये तो आवाज़ नहीं निकली। और आगे बढ़िए, कलाई, इसकी आवाज़ ऐसी है, नहीं ये भी नहीं है। दिल्ली, नहीं ये भी नहीं है। हड़बड़, क्या बोले? हाँ, इसकी आवाज़ इससे मिल रही है, इसकी आवाज़ मिल रही थी, इसे हम लोग क्या करेंगे, इसको, इस गड़बड़ को इस हड़बड़ के साथ मिला देंगे। अब बताइए क्या है? मुन्नी। हाँ क्या है ये? मुन्नी। अब जरा इसमें से ढूंढिए आगे, कहाँ जाएं, कहाँ जाएं, यहाँ। अच्छा ये क्या है बोलिए? चुन्नी। बहुत बढ़िया। तब इसे मिला दिया मैंने, इसे चुन्नी। ये क्या है? मलाई। अच्छी बात है, तो ये होगा इसके साथ? नहीं, नहीं होगा। और कौन होगा तब? ये, हाँ ये होगा, ठीक कहा आपने, मलाई के साथ कलाई। ये तो ये सब को आप भली भांति पहचानते हैं। बिल्ली, तो यहाँ किससे मिलेगा ये? अब बचा कौन आपका? एक ये बचा और ये के बचा, तो ये क्या है? नरम। और ये क्या है? दिल्ली। हाँ इससे मिलेगी, ये एक जैसी आवाज़ है, इससे मिला दिए। और अब बच गया तो ये क्या है? गरम, और ये नरम, इससे मिला दिए। इस तरीकों को फिर से आप देखिए, एक उपाय बताता हूँ। अंत में देखिए क्या है ये, गड़बड़, ड़, यहाँ भी देखिए क्या है, ड़। समझने के लिए इसको समझिएगा। ये मुन्नी, यहाँ क्या है? चुन्नी। ये नौना संयुक्त अक्षर, ये मलाई, कलाई आई, बिल्ली, दिल्ली। देखिए इसका अंतिम अक्षर और इसका अंतिम मिला दीजिए, इससे भी मिलेगा। क्या है? गरम, ये नरम, ये समान आवाज वाले शब्द हो गए। अब अगले सवाल को पढ़िए, खोजिए, घेरा लगाइए और लिखिए। इसमें से देखिए वर्ण आपको दिखाई दे रहे हैं, इसमें से आपको ढूंढना है, मिला के पढ़ना है, उसको घेरा लगाना है और तब यहाँ पे आपको लिखना है, अपनी कॉपी में लिखना है।
तो एक किया हुआ है, देखिए ये क्या है, कुत्ता, कुत्ता, यहाँ लिखा हुआ है कुत्ता। आपको ढूंढना है, जरा सोचिए, कोई बताएंगे? अपनी अपनी किताब निकाल लीजिए और किताब में ये अभ्यास दिया हुआ है, उसके अनुसार ढूंढिए और हमें यहाँ बताइए। मैं यहाँ पे घेरूंगा, कोशिश करूँगा आपको बुला के भी घेरवाऊँ, आप आएंगे और यहाँ घेर कर बताएंगे। पहले मैं एक घेरता हूँ, बोलिए कौन सा होगा। जैसे मैं शुरू करता हूँ, आप बताइए ये कुछ बन रहा है इधर से। अच्छा, आपने अभी कविता में पढ़ा था, ये क्या है? मलाई। ठीक कहा आपने, तो मैं इसे घेर दीजिए, मलाई, और यहाँ लिख देते हैं म ला ई, मलाई। बहुत अच्छी बात। ये क्या हो सकता है बोलिए? हाँ, आपने घेर लिया पहले ही, अच्छी बात है। ये है चूहा, बहुत अच्छी बात, चूहा। ये अच्छा थाली, बहुत अच्छी बात है, थाली, थाली। और बताइए, चटाई, अच्छी बात है, आपने इसे घेरा, चटाई, चटाई। और खोजिए, कुछ बन रहा है, मिल रहा है। अच्छा, चूजा, चलिए एक बात आपकी ले लेते हैं, चूजा। आप जानते हैं ना चूजा? अच्छा, मुर्गी के बच्चे को भी बोलते हैं चूजा, बढ़िया, चूजा। आपने घेर लिया, देखिए कुत्ता, चटाई, मलाई, चूहा, चूजा और थाली। अब इस तरह का अभ्यास फिर बना के दिया जाएगा, फिर आप आगे इसको कीजिएगा। अब आपको मैं काम करने के लिए एक सवाल दे रहा हूँ, जिसे आप अपनी कॉपी पे करेंगे और मुझे दिखाएंगे। मैं आपको दो शब्द लिख रहा हूँ, इसे आप, आप अपनी भाषा में क्या कहते हैं उसे लिखना है। जैसे ये है गिलहरी, इसे आप अपनी भाषा में क्या कहते हैं, इसका और कोई नाम है जिसे आप कहते हो, उसको आप इधर लिखिए। और दूसरा है बिल्ली, इसे आप क्या बोलते हैं, इसे अपनी भाषा में लिखेंगे और हमें दिखाएंगे। तो प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगली कक्षा में। धन्यवाद।
इस प्रसारण से संबंधित सुझाव, अपने प्रश्न इत्यादि आप हमें J C E R T R G at the rate Gmail dot com तथा टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य पाँच सात दो आठ पाँच आठ पाँच पर संपर्क कर सकते हैं।